Hello everyone, welcome to Saroj Mishra YouTube channel. में यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सरकारी आदर्श विद्यालय शिक्षक भर्ती विज्ञापन जारी हुए। इसमें सीटेट या टेट की कोई ज़रूरत नहीं है और मल्टीपल सब्जेक्ट्स हैं जिनके लिए वैकेंसीज हैं। सैलरी डिटेल्स दिया हुआ है एडवर्टीजमेंट में। आप किसी भी मीडियम से पढ़े हों एप्लीकेशन कर सकते हैं। मतलब आपने किसी भी माध्यम से पढ़ाई की, हिंदी मीडियम स्कूल से, इंग्लिश मीडियम जो भी है आप अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेशर भी यहाँ पर बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। सीटेट टेट तो मांग नहीं रहे, निःशुल्क आवेदन है। ऑफलाइन मोड में फॉर्म, एप्लीकेशन फॉर्म भर के भेजना है दिए गए एड्रेस पर। बाकी डिटेल, जॉब लोकेशन क्या रहेगी, क्या सब्जेक्ट है, क्या वैकेंसीज में सैलरी ऑफर कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें आगे वीडियो में हम चेक करेंगे। ये ऑफलाइन मोड में एप्लीकेशन फॉर्मेट दिया हुआ है जिसको कि फिल करना है और भेजना है। जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं पहले एडवर्टीजमेंट देखेंगे, ये फॉर्म दिया हुआ है, इसी फॉर्म को डाउनलोड करके फिल करके बाकी सभी सर्टिफिकेट की फोटोकॉपीज या जो भी लगा के भेजना रहेगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अलग से दे दिया इन्होंने, अलग अलग सब्जेक्ट के अलग अलग पोस्ट के लिए, वो बाद में चेक कर लेते हैं। पहले देख लेते हैं वैकेंसीज हैं किन के लिए। तो उड़ीसा आदर्श विद्यालय ओ ए वी मतलब उड़ीसा आदर्श विद्यालय, स्कूल का नाम लिखा है जहाँ वैकेंसी है। बेसिकली जो वैकेंसीज हैं वो है इन सब्जेक्ट्स में post graduate teacher economics, post graduate teacher maths, post graduate teacher commerce, PGT chemistry, PGT biology, PGT physics and PGT English. अब कितने, क्योंकि बहुत सारे स्कूल हैं जिनमें वैकेंसीज हैं तो कितने पोस्ट हैं ये पता नहीं, एक से ज़्यादा ही होंगे क्योंकि काफ़ी सारे स्कूल हैं ना, ग्यारह स्कूल हैं, इलेवन स्कूल्स हैं जहाँ पर वैकेंसीज फिल की जाएंगी। ट्रेन ग्रेजुएट टीचर में Odia, English, mathematics, science, SST, Hindi and Sanskrit के लिए वैकेंसीज हैं। सैलरी दिया हुआ है, सैलरी भी चेक करेंगे। सबसे पहले देखेंगे कि ये कहाँ से रिलीज हुई है एडवर्टीजमेंट। उड़ीसा आदर्श विद्यालय जामदार जशपुर से, government of Orissa, department of school and mass education, government of Orissa. तो उड़ीसा सरकार के अंतर्गत आता है ये उड़ीसा आदर्श विद्यालय। अब इसमें जो है ना कॉन्ट्रैक्चुअल वैकेंसीज हैं, ये फिलहाल परमानेंट नहीं है, इनसे परमानेंट भी आती हैं हर साल। आ, मुझे लग रहा है मैंने 2023 में भी काफ़ी सारी वैकेंसीज जो ना ओ ए वी से कवर की हैं, तो परमानेंट वैकेंसीज भी आती हैं। फिलहाल जो है वो कॉन्ट्रैक्ट पर आए हुए हैं, कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पर है। और इसमें the candidates have to submit application to the nodal principal Odisha Adarsh Vidyalaya Jamdhar at Jamdhar post office Rekabi Bazar district Jashpur, pin number दिया हुआ, in the prescribed format along with supporting documents by registered post और स्पीड पोस्ट। तो गवर्नमेंट पोस्ट ऑफिस जाना है, वहां से सबमिट कर देना है। फिफ्टींथ मार्च तक लेटेस्ट जो है इस दिए गए एड्रेस पर पहुंच जाना चाहिए। फॉर्म मैंने अभी आपको शुरू में ही दिखाया, उसके साथ आप tenth onwards passing certificate, marksheet वगैरह लगाएंगे।
रेम्यूनरेशन बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन ठीक है, अगर आप साइड इनकम पढ़ाई कर रहे हैं, किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, आपको लग रहा है कि साइड में कुछ पॉकेट मनी होनी चाहिए, बुक्स वगैरह खरीदने के लिए पैसों की ज़रूरत होती है, तो आप थोड़ी देर आ, काम करके साइड अर्निंग के हिसाब से ये स्कूल ज्वाइन कर सकते हैं। कॉन्ट्रैक्ट का वन ईयर के लिए रहेगा, बाद में बढ़ा भी सकते हैं। बीस हज़ार रुपये रहेंगे ट्रेन ग्रेजुएट टीचर के लिए एंड ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पच्चीस हज़ार रुपये रहेंगे पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए। अभी देख लेते हैं कि इसमें कुछ नहीं, इसमें इंटरव्यू रहेगा, इंटरव्यू भी हो सकता है ना रहे। तो अभी इसमें कैसा है, उड़ीसा आदर्श विद्यालय एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखेंगे ट्रेन ग्रेजुएट टीचर के लिए। Bachelor degree in arts and science 50% या अबव मार्क्स के साथ में, 45% अगर S C S T P W D candidate हैं तो 45% होना चाहिए ग्रेजुएशन में रिलेटेड सब्जेक्ट में, और कोई भी चलेगा, आर्ट्स कॉमर्स, कॉमर्स तो नहीं है लेकिन आर्ट्स एंड साइंस है। तो आपने ग्रेजुएशन ऑनर्स किया है या फिर पास कोर्स किया है या इलेक्टिव में वो सब्जेक्ट पढ़ा है, होता है ना कि आपने इस सब्जेक्ट से ग्रेजुएशन नहीं किया लेकिन ये सब्जेक्ट आपने इलेक्टिव के तौर पे भी पढ़ा है या फिर मेजर में पढ़ा है, स्पेशल सब्जेक्ट में पढ़ा है, कैसे भी पढ़ा है आपने जो सब्जेक्ट जिसके लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं। साथ में बीएड किया है आपने या इंटीग्रेटेड बीएड है, यहाँ पर देखो इन्होंने लिखा है बीएड या फिर थ्री इयर्स इंटीग्रेटेड बीएड, तो वो भी चलेगा। बस इतना ही मांग रहे हैं, सीटेट टेट तो मांग नहीं रहे हैं। A candidate furnishing certificates, mark sheets with grades and grade points shall also furnish numerical equivalence of grades और, तो वो तो आप जब फॉर्म भरेंगे तो उसमें बोल रहे हैं कि ठीक से भरना है, नंबर्स वगैरह एंटर करने हैं, ग्रेड्स वगैरह एंटर करने हैं। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए मास्टर डिग्री होना चाहिए रिलेटेड सब्जेक्ट में 50% या अबव मार्क्स के साथ, और अगर आप S C S T candidate हैं, पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट है तो 45% के साथ भी अप्लाई कर सकते हैं। और इसके साथ में जो है ना bachelor degree in education BEd चाहिए, बस इतना ही है। एज लिमिट कुछ नहीं बताया इन्होंने, तो कोई एज लिमिट नहीं, जो भी एज है आप उसके साथ अप्लाई कर सकते हैं, कोई उम्र सीमा नहीं है इसमें, किसी भी उम्र के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और अभी देखेंगे कि एडवर्टीजमेंट जो है ना रिलीज कहाँ से हुई है, तो आप कहाँ चेक कर सकते हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट है जजपुर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। इस ऑफिशियल वेबसाइट पे थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे नीचे की तरफ और थोड़ा स्क्रॉल करेंगे नीचे की तरफ। अब आप देखेंगे न्यूज़ में लेफ्ट साइड में आपको दिखाई देगा OAV Jamdar Jajpur notification on empanelment of part time contractual teacher appointment for OAVs OMAV of Jajpur district. अब जजपुर डिस्ट्रिक्ट में जितने भी ओडिशा आदर्श विद्यालय होंगे उन सब में वैकेंसीज फिल की जाएंगी। तो नंबर ऑफ पोस्ट जो है ना बताया नहीं, लेकिन ये कम से कम दो चार पाँच इतने कम से कम रहेंगे हर सब्जेक्ट के। कोई भी उम्र सीमा 65 इयर्स तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि उम्र सीमा तो दी ही नहीं है। ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को नीचे तक स्क्रॉल डाउन करके चेक करें। इसको आप जब क्लिक करेंगे ना तो इसमें आपको ये पेज ओपन हो जाएगा और इस पेज पे आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिलेगा। यहाँ देखें लास्ट डेट भी दिया हुआ है। एप्लीकेशन फॉर्म व्यू में एडवर्टीजमेंट है, शॉर्ट एडवर्टीजमेंट, ये एप्लीकेशन फॉर्म है, ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, लास्ट डेट दिया हुआ है और ये सारी चीज़ें दी हुई हैं। तो ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को नीचे तक चेक कर लें।